टेक एंड गेम से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन और पाएं हमारी वीडियो सबसे पहले। दोस्तों Mobile network सही होते हुए भी अगर आपको नहीं मिल पा रही है अच्छी स्पीड, तब आपको अपने फ़ोन में कुछ स्टेप्स करने होंगे जिसके बाद आपको अपने फ़ोन में अच्छी खासी स्पीड देखने को मिल सकती है। अब वो स्टेप्स क्या है आपको पता चलेंगे इस वीडियो के अंदर, तो जानने के लिए वीडियो के साथ शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार और आप देख रहे हैं Technical suraj. तो दोस्तों आज मैं आपको तीन स्टेप बताऊंगा जिसको फॉलो करने के बाद आपके फोन की इंटरनेट की स्पीड काफी हद तक तेज हो सकती है या इंक्रीज हो जाएगी। तो बात करते हैं कि पहला स्टेप जो है वो क्या है। दोस्तों पहला स्टेप है बेकार की एप्लीकेशन। मैं आपको बता देता हूं कि आपके इंटरनेट की स्पीड जानबूझ के कम हो रही है। अगर आपके फ़ोन में कोई भी बेकार की एप्लीकेशन पड़ी है, जैसे अर्न मनी के नाम से, या कोई भी फालतू की एप्लीकेशन पड़ी है जो जिसका कोई काम नहीं, जिसका कोई यूज़ नहीं है, आपने उसको इंस्टॉल कर रखा है, तो उसको जल्द से जल्द अनइंस्टॉल कर दें, क्योंकि आपको जो डाटा होता है, जो इंटरनेट पैक का जो डाटा होता है, वो कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में वो एप्लीकेशन रन कर रही होती है। और अगर आपके पास अर्न मनी के नाम से या कोई भी पैसा कमाने वाली एप्लीकेशन है तो ऑब्वियसली वो बैकग्राउंड में रन करती है और आपके इंटरनेट की स्पीड को काफ़ी हद तक इफेक्ट करती है। तो आप उसको जल्द से जल्द अनइंस्टॉल कर दीजिए और आपके फ़ोन की जो इंटरनेट की स्पीड होगी वो काफ़ी हद तक थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी। तो दोस्तों बात करते हैं कि जो हमारा दूसरा स्टेप है वो क्या है। तो दोस्तों दूसरा स्टेप है वायरस का सॉफ्टवेयर। कई लोग अपने फ़ोन से वायरस को हटाने के लिए नई नई एप्लीकेशंस का यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। जो सॉफ्टवेयर आपके फ़ोन में डाला गया है कंपनी की तरफ से, उसी का यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा होगा कि प्ले स्टोर में ऐसी बहुत सी एप्लीकेशंस है जो एंटीवायरस के नाम से है और जो कि ये भी दावा करती है कि आपके फ़ोन में जितना भी वायरस होगा वो उसको क्लीन कर देंगे। बट दोस्तों ऐसा नहीं होता है, वो फालतू की एप्लीकेशंस होती हैं और फेक होती हैं। अब बात करते हैं जो कंपनी की तरफ से आता है वो एक्चुअल वर्क करता है कि नहीं करता है। तो दोस्तों जो कंपनी आपको सॉफ्टवेयर डाल के देती है एंटीवायरस के तौर पे, वो एप्लीकेशन सही में रन कर रही होती है। तो अगर आपके फ़ोन में है तो आप उसी का यूज़ करें, अदर एप्लीकेशंस का यूज़ ना करें। अगर आप करते हैं तो आप उसको अनइंस्टॉल कर दें। उसके बाद क्या होगा, जो आपके फ़ोन के इंटरनेट की स्पीड होगी वो काफ़ी हद तक तेज हो सकती है। तो दोस्तों बात करते हैं जो हमारा तीसरा स्टेप है वो क्या है। दोस्तों तीसरा स्टेप है फ़ोन को अपडेट करें। जी हाँ दोस्तों, फ़ोन के इंटरनेट की स्पीड आपके सॉफ्टवेयर पर डिज़ाइन होती है। अगर आपने अपना सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किया है तो उसे सबसे पहले अपडेट करें, क्योंकि आपके फ़ोन को अपडेट होते ही आपके इंटरनेट की स्पीड भी अपडेट हो जाएगी। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा कि अगर आप अलग अलग ब्रांड्स को यूज़ करते होंगे फ़ोन के रूप में, तो उसका आठ महीने बाद या एक साल बाद एक सॉफ्टवेयर का नया वर्जन आता है जिसको अपडेट के नाम से भी बोला जाता है। तो आप उसको अपडेट करते होंगे और आप देखते होंगे कि आपके फ़ोन की सेटिंग्स, आपके फ़ोन के ऑप्शंस और भी नेटवर्क, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जो चेंज हो जाती हैं और आप लोग कहते हैं कि हमारा फ़ोन अपडेट हो गया। पर दोस्तों होता क्या है, कंपनी जो होती है वो आपके फ़ोन को नेटवर्क को चेंज कर देती है, सेटिंग्स को, थीम्स को और भी ऐसी चीज़ों को चेंज कर देती है जो हमें नहीं पता चलता है। तो दोस्तों अगर आपने अपने फ़ोन को अपडेट नहीं किया है तो अपडेट कर लीजिए। उसके बाद होगा क्या, आपके फ़ोन की जो इंटरनेट की स्पीड है वो काफ़ी हद तक और ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने आपको तीन स्टेप्स बताए वो आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर उसको फॉलो करेंगे तो आपके इंटरनेट की स्पीड हंड्रेड परसेंट दुगनी जरूर हो जाएगी। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। साथ ही साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। सो दोस्तों अब हम मिलते हैं कल। सो नमस्कार, बाय बाय और सलामत रहें।